और कहा है पहले आपके मातापीता थे और आपनों गायत में आपके सिस्टर आई है आद देखे हाथ जोड़ करके मुक्रमंत्री जी को हम यही कहना चाहते हैं कि आप अभिवावक हैं बुजूर्ग हैं हम आपका सम्मान करते थे करते रहेंगे आपका अधिकार है कुछ भी आप हमको कह सकते हैं जो मन करें वो कहें और वो जो भी कहेंगे मेरे लिए आशिर्वचन होगा और आशिर्वाद होगा लेकिन बात यह है कि वेक्तिकत बाते बोलने से क्या बिहार की लोगों को फाइदा होगा और वेक्तिकत बाते जो है इस समय ऐसी बाते बोलनी नहीं चाहिए हलाकि कुछ भी बोले हम तो आशिरवात की रूप में आशिरवचा नहीं मानेंगे लेकिन चुनाओं में मुद्दे जो है मुद्दे बात होनी चाहिए और किसी को इस तरह से वेक्तिकत बात बोल करके है बिहार के लोगों का बिहार का फाइदा है इस से फाइदा किसका है और ये लोगसवा का चुनाओं चलनाहा है और उनकी भाशन हम सुन रहे हैं आज कल और इस भाशन में क्या बोल रहे हैं रे रिवाज कौन उनको लिख करके दे रहा है क्या बोल रहे हैं इस तरह any कपड़ों पर यह जोबी बाते हैं हम लोग देखने ही ऐसी बाते बोलने लगी नहीं की लोक्समा का चुना ओए फच्छा स्वास्त के बारे में बात कीजिए पलायन कैसे रोकेंगे मुख्रमंत्री जी ये बताएं लेकिन इस तरह की भाशा और आपको भी याद होगा दो हजार बीस में भी उन्होंने क्या कहा था हमारे अमारे परिवार की उपर बद्धी बाते बोली थी आप लोग दो देखा होगा तो हम तो इस पर जादा कुछ नहीं कहें हम तो भगवान से यही प्रात्ना करेंगे सुष्ट रहें सुखी रहें है ना और इससे जादा क्या क्या है कि सब आएगा हम शी जीत रहें अ झाला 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